ओम श्री कृष्ण पर्मात्मने नवहाँ श्रीमत भागवत पथा दुरुष्टान्त अने रहस्य आपने जानियें चीए के राम सीता अने लक्ष्मन वन वास माते निकलया त्यारे गंगाना सामेपारे जवा माते एक केवट मलेशे अने केवट ने लक्ष्मन जी बोलावेईने कहे छे अमने सामेपार लेई जेश केवट नावडी माती जगये छे के हुँ तमारो मर्म जानू छू लक्ष्मन पूछी उंत्तू शू मर्म जाने छे इमने उत्तर मिलोकर राम जीना चरण मा एवी शक्ती छे के तेमनी चरण रजना स्पर्षती पत्थरनी रुषी पत्नी बनी जाई छे त्यारे मारी नावडी तो लाक्डा नी छे राम जीना चरण ना स्पर्षती मारी नाव रुषी पत्नी बनी जाई तो तो हुँ मारा कुटुम नू भरन पोषण के विर्थे करू तमने मारी ना रावडी मां बेश्वानी जरूर होई तो रामचंद्र जी मने एवी आज्या करे कि मारा चरण पखाड। वो मारा आते रामचंद्र जीना चरण पखाड इस। रामचंद्र जीना चरण धोई ते पची हुँ तमने नाव मां बेश्वाद इस। केवटना प्रेम भर्या वच्चनो सामडी रगुनाद जी प्रसन थाया, चरण सेवा मालिक जेना उपर करे चे, तेने आपे चे रगुनाद जी एक ने बोला गयो छे राम जी मनोमन विचारे छे के बे चरण ना मालिक तो बे तरफ उभा छे आ वड़ी त्रिजो जागयो राम जी ये निर्णे करोक मारो लक्ष्मन निर्विकार छे वाम चरण नी सेवा सिता जी करशे दक्षिन चरण नी सेवा लक्ष्मन जी करशे परन्तो आजे तो केवट ये बनने चर्ण निसेवा मागी छे केवट नो भाव जोई नसित्या जी ये कईव केनी इच्छा छे तो चर्ण सेवा करवादो अपने प्रश्नत आई के आ केवट अहीं केम प्रक्टियों कून छे आकेरत आ केवट पूर्व जन्ममा क्षीर समुद्रमा काच बहतो तेने नारायन नी चर्ण सेवा करवी हती तेने लक्षमी जी ना पाड़े छे औने शेस जी ना पाड़े छे आजे लक्षमी जी सीता थाया छे औने शेस जी लक्षमन थाया छे ते वक्ते तम्हे बन्ने चर्ण सेवा करवा देता नहता, आजे तम्हे बन्ने उभाजो पने हूँ सेवा करूँ छू केवट राम कुष्णने गंगा जीना सामा किनारे उतारे छे, छेवटे साश्टांग प्रणाम कर्या छे, चेवट ने खाली हाथे विदाई आपता राम जी ने बहु संकोच थयो केवट नी सामे जोई शक्या नहीं मालिक नी नजर धर्ती उपर चे अमारी बहु सेवा करी चे तेम ने काई आप यू न थी राम जी ने इच्छा थे केवट ने काई काई आपूं पन आजे केवट ने शू आपूं मारी पासे काई न थी सिता जी इराम जी नी र्यथा समझी गया चे केवट ने कहीं आपवान इच्छा थे पन पासे काई न थी येकले संकोच थाई चे माता जी ये अंगुठी उतारी इराम जी ने आपीचे रगुनाज जी अंगुठी केवटने आपवा जाई छे केलियो आगुन कुठेलियो केवटे जवाब आपयो छे मारा पिता जी ये मने कहुँ छे कोई गरीब आवे ब्राम्मन आवे, साधू आवे, तपस्वी आवे तेने उत्राई लेवी ने तेने काई लिधाव अगर गंगा पार उटाजे आजे आप राजादी राज थैने आगया नथी पन तपस्वी थैने जरूर आगया छो तपस्वी पासेती काई लेवाई ने प्रबुए कयू उतने मजूरी नथी, आप तो आ प्रसाज छे प्रसाद तरीके लईले केवट हाथ जोड़ी ने बोल्यों प्रसाद लेवानो आदिवस ना थी मारा मालीक आजे वन्दमा जाई छे उगाड़ा पगे फरे छे कंदमोर खाई छे चाउद वर्षन वर्णवा सुखर पूर्ण करो सिता जी साथे सुवर्णना सियासन उपर विराजो के पची जे आप कुँँँए क्या आप जो क्यारे आ सेवक में प्रसाद आप की तो केवट अंगुठी लेतो न थी चियारे लक्षमन जी एक गुसे थी तारी ने हमारी जाती एक झे अमेक सत्य जाती ना ने तूँ भील जाती नो छत्ता कहे चे कि जाती एक चे केवट कहे तमारी अने मारी जाती एक नहीं पर मारी अने राम जी ने जात एक चे गंगा जीनों केवट हूँ छूँ अने संसार सागर ना केवट राम जी छे जासू नाम सुमीरत 112 उतरही नर्बव सिंदु अपारा हूँ लोकोंने गंगा पार्त उतारू छूँ आप लोकोंने संसार सिंदु नी पार उतारो छूँ आप रुपा करो, त्यारे जीव संसार सागर्नी पार उत्रेश, नाथ समय आवे, आ जीवने संसार सागर्नी पार चुकस उतारी देचो, हरी ही ओ अः टुकस सु कहा हुए सुने संसार सीवस पार चुकस से हैं